Hello to all my dear learners, और आज मैं मौजूद हूं आपके सामने केपी सर के साथ, और हम लोग आज बात करने जा रहे हैं GATE और ESE. बहुत बच्चों का डाउट ये होता है सर कि अभी मैं सेकंड ईयर में हूँ, थर्ड ईयर में हूँ, मुझे GATE की तैयारी करनी चाहिए या ESE को टारगेट करना चाहिए, आ, किस तरीके से मुझे एग्जाम्स को फोकस करना चाहिए, वो सारी बातें आज हम लोग करने वाले हैं। तो sir KP sir, first of all welcome, और आ, सर क्या बोलना चाहोगे आप?
So the students, the learners who are in the beginning of preparation, इनको इतना अच्छा ज़्यादा पता नहीं GATE एग्जाम कैसा हो जाएगा, ESE एग्जाम कैसा हो जाएगा और कौन सा एग्जाम को प्रिपेयर करना पड़ेगा, what is the pattern, and as a starting student और एज ए ड्रॉपर कैसा एग्जाम को टैकल करना पड़ेगा। सो, अभी हम बात करेंगे पूरा का पूरा डिटेल में।
ट्रू सर, तो आ, सबसे पहले हम बात करते हैं सेकेंड ईयर में एक बच्चा है और सर उसका एज है, अगर हम सेकेंड ईयर लेके चल रहे हैं तो रफली उसका एज होगा ट्वेंटी के अराउंड, ठीक है। और सर ESE जो हम कर सकते हैं आफ्टर ट्वेंटी वन ईयर्स कर सकते हैं। तो सेकेंड ईयर में बच्चा है जो थर्ड ईयर में मानो आप GATE लिखने के लिए एलिजिबल हो, तो आपको किस तरीके से करना चाहिए, आप जब फोर्थ ईयर में जा रहे हो तब आपको किस तरीके से टारगेट करना चाहिए, और जब आप पास आउट हो तो सर हम तीनों के बारे में आपसे पूछने वाले हैं एक एक करके, <laughs> क्योंकि ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और शायद ये उन सब बच्चों को मदद करेगा जो बच्चे अभी फ्यूचर में GATE और ESE दोनों को लाइन अप करते हुए अपने फ्यूचर को देखना चाह रहे हैं कि उनको पीएसयूज में जाना है और फिर आगे फर्दर स्टडीज के थ्रू ESE को क्रैक करना है। Sir over to you.
Those students who entered in the second year ना, इनको पहले बेसिक सब्जेक्ट से शुरू करना पड़ेगा और ESE लेने के बाद, ESE में टेक्निकल लेने के बाद around 15 technical subjects are there, 10 general studies subjects are there, around total 25 subjects. इतना सारा सब्जेक्ट देखने के बाद बच्चे लोग सेकेंड ईयर में होने वाला डर लग जाएगा। सो देन preparation स्टार्ट करने के बाद 2-3 महीने में खत्म करके चल जाएगा। So you can go for step by step. If for example आप 100 मीटर्स जंप करने के लिए एक बार 0 से 100 जंप नहीं करेंगे ना, so you can go ahead with 25 25, ऐसा जंप कट करके कट करके चलना पड़ेगा स्टेप वाइज। ऐसा स्टेप वाइज प्लान करना पड़ेगा। ये पहले स्टेप है ESE का अच्छे रैंक लाने के लिए, क्रैक करने के लिए पहले स्टेप है आप GATE एग्जाम को तैयारी करो, क्योंकि GATE एग्जाम में थोड़ा वेटेज का वजह से लेके 5-6 सब्जेक्ट्स करने के बाद सेकंड ईयर में आपको एटलीस्ट 45 टू 50 मार्क्स लेके आएगा। सेकंड ईयर से मींस अब थर्ड ईयर आएगा, थर्ड ईयर में फर्स्ट आइटम दे रहा है। Then after that in the fourth year आप GATE में टॉप रैंक टारगेट करो, ESE का जनरल स्टडीज भी खत्म करो, रिमेनिंग सब्जेक्ट्स भी खत्म करो। वो बहुत अच्छे step by step step by step होने के बाद बहुत अच्छे हो जाएगा। Don't jump from 0 to 100 metres at a time.
True sir, और साथ ही साथ देखो हम एक बात बार बार बोलते हैं कि आप सब्जेक्ट्स को ये नहीं कि आप सिर्फ GATE point of view cover कर रहे हो या सिर्फ ESE पॉइंट ऑफ व्यू कवर कर रहे हो, आप कोई भी सब्जेक्ट जब हमारे साथ कवर करते हो तो हम उसको ESE लेवल ही लेके चलते हैं ताकि आप डिस्ट्रैक्ट ना हो, ठीक है। कि आप सर आ, क्योंकि देखो होता क्या है, जैसा सर ने बोला कि पहला आपका टारगेट जो थर्ड ईयर में होता है अब GATE होता है, तो अब बच्चे क्या करते हैं यहाँ पे ना कि सर सिर्फ हम GATE पॉइंट ऑफ व्यू पढ़ेंगे, ठीक है। नो, आप ESE के लिए वापस से वो सब्जेक्ट फोर्थ ईयर में आके नहीं पढ़ोगे, आप समझ रहे हो बात को? तो वो चीज़ आपको नहीं करना है।
डुप्लीकेट हो जाएगा, डुप्लीकेट हो जाएगा, डुप्लीकेट हो जाएगा
हाँ, वो समय का वेस्टेज है वो आपका। तो आपको जो थर्ड ईयर में करना है ना, जब आप पहली बार GATE लिख रहे होगे तो आपको ये करना है, भले पाँच से छः सब्जेक्ट पढ़ो, लेकिन वो सब्जेक्ट ऐसा करो कि चाहे वो GATE हो चाहे ESE हो, टेक्निकल लेवल जब हम क्लास में बता रहे हैं तो वो पूरा आपको इन डिटेल कवर कर रहे हो, आधा अधूरा कवर करने का मतलब नहीं, क्योंकि वही सब्जेक्ट अगर तुम वापस से पढ़ोगे जब आप फोर्थ ईयर में एग्जाम लिखोगे तो you are just wasting your time, right. तो आपको जो सब्जेक्ट पढ़ना है वो ESE लेवल ही पढ़ना है। हाँ, बात ये कि फोकस हमारा ESE थर्ड ईयर में नहीं होता है, फोकस हमारा GATE होता है थर्ड ईयर में। फोर्थ ईयर में आप आके आप ESE को टारगेट करोगे और साथ ही साथ आप टेक्निकल कंटेंट के साथ साथ जीएस पोर्शन भी कवर करोगे। तो सर ये तो बात हो गया यहाँ पे कि ऐसा, लेकिन सर ऐसा कुछ सब्जेक्ट्स जैसे होते हैं जिसमें GATE में वेटेज कम होता है और ESE में वेटेज उसका ज़्यादा होता है, तो सर ऐसे कौन-कौन सब्जेक्ट हैं?
ज़्यादा। सो, ये सब बोलने के बाद पहले first of all building material हो जाएगा। बिल्डिंग मटेरियल GATE में सिर्फ एक क्वेश्चन आएगा, हमको वन मार्क मिलेगा, बट ESE में more than twelve questions, twelve question means twenty four marks का ऊपर मिल जाएगा प्रीलिम्स में। मेंस में लेने के बाद हंड्रेड मार्क्स तक आएगा आपको। सो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Even in the interview also, ESE interview also building materials के बारे में बहुत सारा क्वेश्चन आएगा। देन इनके बाद ये हो जाएगा सीपीएम पार्ट प्रोजेक्ट मैनेजमेंट। इनके साथ साथ में आपको कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट भी लेना चाहिए ESE के लिए। GATE में सीपीएम पार्ट सिर्फ तीन मार्क आएगा, बट पूरा का पूरा full project management construction equipment लेने के बाद ESE जनरल स्टडीज पेपर में आपको तीन से चार क्वेश्चन आएगा, देन टेक्निकल पेपर में सिक्स टू सेवन क्वेश्चन आएगा, then construction equipment two to three question आएगा। ये फुल टू फुल आप करना पड़ेगा ESE के लिए। Then coming to irrigation, if you see irrigation mostly in GATE exam one to two marks आएगा और ज्यादा नहीं। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में ये भी नहीं दिया <laughs> बट सेम ट्वेंटी ट्वेंटी फोर ESE paper में देखो around ten questions you are having from irrigation engineering. And when you come to the transportation, transportation में GATE के लिए traffic engineering, highway engineering, materials होना चाहिए। एयरपोर्ट से थोड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स करना पड़ेगा, बट ESE के लिए full airport full to full करना पड़ेगा, रेलवेज करना पड़ेगा, हार्बर एंड टनल इंजीनियरिंग ज्यादा क्वेश्चंस आ रहा है ट्रांसपोर्टेशन में। सेम हैपेंड विथ जियोटेक्निकल होगा तो दोनों में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है geotechnical, but there are some additional topics last में थोड़ा एडिशनल थ्री फोर चैप्टर हो जाएगा, वो भी खत्म करना पड़ेगा। So as already Abhishek sir told ना, आप कुछ सब्जेक्ट ले रहा है GATE का प्रिपरेशन का टाइम पे, फुल कोई एग्जाम में हर एक क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए, एग्जाम का बारे में नहीं, जिंदगी भर ये सब्जेक्ट से कुछ क्वेश्चन आ गया आप आंसर करना पड़ेगा, ऐसा तैयारी होना चाहिए। और whenever GATE completed, then you gear up, start with the additional subjects which are required for the engineering service exam.
True sir, तो ये तो बात हो गया सर सब्जेक्ट्स क्या हमको करना पड़ेगा। अब दूसरा होता है एक आ, सर आ, कॉन्सेप्ट्स और किस तरीके का पैटर्न है। तो अगर हम GATE हम बात करें तो वहाँ पे एमएसक्यू है, एमसीक्यू, एनएटी है, और अगर ESE बात करें तो वहाँ पे आपको आ, सीधे एमसीक्यू है। तो सर यहाँ पे एक और जो पैटर्न में डिफरेंस है कि आ, अगर हम GATE में बात करें तो ठीक है, अभी धीरे धीरे थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट इंप्रूव हुआ है, लेकिन ESE में तो पूरा थ्योरी है। तो सर इसको किस तरीके से बच्चे टैकल करें, चाहे वो GATE का एग्जाम लिख रहे हो चाहे वो ESE का एग्जाम लिख रहे हो?
सो GATE एग्जाम का देखने के बाद एज पर 2024 थोड़ा कॉन्सेप्चुअल हो गया, क्योंकि आईआईएससी था, हर एक आईआईएससी पेपर कॉन्सेप्चुअल भी रहेगा, but overall view average if you take ना, GATE में 85% न्यूमेरिकल हो जाएगा, 15% theoretical, and that 15% also last 3-4 years में, क्योंकि एमएसक्यू है, थियरिटिकल क्वेश्चंस आ रहा है एमएसक्यू में, अदरवाइज 95% न्यूमेरिकल हो जाएगा, 5% ओनली थियरिटिकल। सो स्टूडेंट्स ऐसा चल रहा है GATE के लिए formula formula formula, then they are going to solve the question. But अभी तो जमाना चेंज हो गया, ये 15% मार्क्स भी इंपॉर्टेंट है हमको, एमएसक्यू मैच द फॉलोइंग भी दे रहा है GATE एग्जाम में आजकल, सो ये कॉन्सेप्चुअल भी पढ़ना चाहिए। Then coming to engineering service examination, so when we see the paper around 10% questions are only numerical, 90% full to full conceptual, don't say theoretical. Theoretical होगा तो direct answer straight away answer मिलेगा, ये थियरिटिकल नहीं, आपको कॉन्सेप्ट पता करने के बाद भी आंसर मिल जाएगा। और ESE भी आजकल इतना ट्विस्ट दे रहे हैं, when we have seen before 2023 all papers में एटलीस्ट कम से कम 10 to 15 assertion reason question आएगा, बट 2024 में 0 questions from assertion reason, 10 questions from match the following. अभी तक इतना सारा मैच द फॉलोइंग कहां से भी कभी भी नहीं मिल गया। So as per my knowledge, अब मेरा हिसाब से मैं ऐसा बोल रहे हैं, you must prepare for the extreme level. कुछ भी दे दो, yes we are ready, like Virat Kohli facing the balls, अरे whatever the bowler is, whatever the type of ball will be, so he can hit. Like that you are also must be like any question, yes we are ready, any exam it may be GATE or ESE. ये कब हो जाएगा आपका फुल टू फुल अच्छे से नोट्स लिख के, नोट्स में दोनों, not only formula, concept and formula दोनों सिखाने के बाद भी हो जाएगा।
True sir, apart from that देखो GATE में आपका टेक्निकल कंटेंट uh, जितना भी है या नॉन टेक्निकल कंटेंट है सारा ESE में है, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दैट कुछ एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स हैं जो आपका जनरल स्टडीज़ का पेपर है या जनरल इंजीनियरिंग का पेपर है, वहाँ पे बच्चों को बहुत एफर्ट लगाना पड़ता है। एक वहाँ पे एक लगभग बात करें तो टेन एक्स्ट्रा सब्जेक्ट्स जो बोले जाते हैं, जिसमें मैथ्स एप्टी तो जो आप GATE में पढ़ते हो वही आपका यहाँ भी है, लेकिन apart from that safety management हो गया, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट हो गया, देन आपका इंजीनियरिंग ड्राइंग हो गया, एथिक्स हो गया, स्टैंडर्ड क्वालिटी प्रैक्टिस हो गया, प्रोजेक्ट मैनेजमेंट हो गया, आईसीटी हो गया, मटेरियल साइंस हो गया। तो ये सारा आप कवर करना होता है, ठीक है, जब आप इंजीनियरिंग सर्विस लेके चल रहे हो। और जब आप तैयारी करते हो तो इन द प्रोसेस हम आपको समझाते रहेंगे कि आपको कैसे करना है। सर वन लास्ट क्वेश्चन जो मैं अभी उठाने वाला हूँ, शायद ये ऐसा क्वेश्चन है जो हर बच्चे रिलेट कर पाएंगे। सवाल ये है सर कि जब आप GATE की बात करते हो वहाँ कैलकुलेटर अवेलेबल होता है, जब आप इंजीनियरिंग सर्विसेज प्री की बात करते हो तो वहाँ पे कैलकुलेटर अवेलेबल नहीं होता है। तो सर यहाँ पे हर साल हमने देखा है बच्चे को क्वेश्चन आता है, लेकिन because of lack of practice या because of lack of proper guidance कि उसको क्वेश्चन किस तरीके से अटेम्प्ट करना है ईएसई में, वहाँ पे वो लैक कर जाता है। क्योंकि हमको तो आदत हो गई है भैया सिक्स इंटू वन भी करेंगे तो कैलकुलेटर में चेक करेंगे सिक्स वन या सिक्स होता है कि नहीं होता है, तो ये हमारे साथ प्रॉब्लम है, राइट। तो सर आप बच्चों को क्या सजेशन दोगे अगर बच्चा कैलकुलेशंस पे फोकस कर रहा है और कैलकुलेटर बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहा है, तो how he should be managing the ESE paper?
So this is the solution. अभी नहीं, अभी आप पूछ लिया ऐसा नहीं बोल रहे। हर एक student who start my first plus class ना, हर एक स्टूडेंट को मैं पहले ये भी बोल रहा है, बेटा आप कैलकुलेटर में ज़्यादा मत डिपेंड करो, क्योंकि if you are not depending on calculator, manually calculate कर रहा है ना, हमारा दिमाग अच्छे काम करेगा और फटाफट क्वेश्चन सॉल्विंग भी हो जाएगा। पूरा सॉल्व करके लास्ट वाला पार्ट वर्चुअल कैलकुलेटर में डालो, GATE में इतना लंबा फार्मूला हो जाएगा, ये फार्मूला कट करके पार्ट पार्ट करके पार्ट पार्ट मैन्युअली करो, ये जल्दी हो जाएगा when compare to virtual calci, क्योंकि वर्चुअल कैल्सी थोड़ा मुश्किल हो जाएगा when compare to engineering calculator. So whatever the content, whatever the complicated formula आपका पास, cut into two और थ्री पार्ट्स, पहले मैन्युअली खत्म करो, लास्ट पार्ट को वर्चुअल कैल्सी में डालो, एंड दैट प्रैक्टिस ना, ये आपको इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम में यूज हो जाएगा। और मैं ये भी बोल रहा है बच्चे लोग को, so you have to learn one to twenty squares, one to twenty cubes, square roots, cube roots, ये बेसिक फंडा है मैथ को। हर एक इंजीनियर को ये होना चाहिए, ये नहीं होगा तो इतना बड़ा लेवल एग्जाम कैसा क्रैक करेगा। So you must do one year practice ऐसा while you are attending the live class itself, while solving the numericals in online test series itself, manually छोटा छोटा चीज कैलकुलेट करने के बाद ईएसई एग्जाम में आसान हो जाएगा।
True sir, यहाँ पे मैं एक और ऐड करूंगा, जैसे सर ट्वेंटी स्क्वायर्स और क्यूब्स का सर ने बोला, मैं साथ रूट्स का भी ऐड करूंगा, root two, root three, root five, ये तीन ऐसे रूट्स हैं जहाँ पे आपको डायरेक्टली यूज करने मिलता है और आपको वहाँ पे पता होना चाहिए, वहाँ बैठ के आप रूट निकाल नहीं रहे हो। अलॉन्ग विद दिस देखो, क्वेश्चन स्ट्रैटेजी ईएसई का थोड़ा डिफरेंट होता है। वहाँ पे आपको हर कुछ आना ज़रूरी नहीं है। हो सकता है एक क्वेश्चन में आपको चार ऑप्शन दिया हो, दो ऑप्शन ऐसा जिसमें आपने कभी सुना ही नहीं होगा, ठीक है। लेकिन my dear friend let me tell you, वो दो ऑप्शन आपको डरना नहीं है, क्योंकि वो चीज़ हम लोग ऑलरेडी ध्यान रखते हुए क्लास में पढ़ाते हैं, ठीक है। हाँ, आपको ये होगा एलिमिनेशन स्ट्रैटेजी सीखना पड़ेगा, और वो स्ट्रैटेजी हम क्लास में आपको बताते हैं कि इस क्वेश्चन को जब हम प्रैक्टिस कराएंगे ना, कि ये क्वेश्चन में देखो जैसे मैच द फॉलोइंग है, सर ने बोला इस बार दस क्वेश्चन मैच द फॉलोइंग में आए, है ना। तो अब यहाँ पे मैच द फॉलोइंग लोग क्या करते हैं, एक एक करके मिलाने लगते हैं। This is a very wrong approach. ये तरीके से मैच द फॉलोइंग नहीं होता ईएसई में। How you are going to match the, आपने जैसे ए, ए का देखा, ए का आप श्योर हो कि थ्री आ रहा है, ठीक है। तो हो सकता है जब आप ऑप्शन देखोगे ना, ए का थ्री हो सकता है चार में से दो ही ऑप्शन में है, तो आपका दो ऑप्शन ऐसे ही एलिमिनेट हो गया, ठीक है। अब आपके पास बचा दो ऑप्शन, तो दो में से आपको एक ही तो सही सिलेक्ट करना है भाई, और वो आपके लिए आसान हो जाएगा,
एक बार ए, ये एक बात है इधर, सिंपल एग्जांपल 2024 में एक match the following question regarding transmissivity permeability. पूरा चार ऑप्शंस में हमको पता है क्ले को बहुत कम ट्रांसमिसिविटी परमिएबिलिटी, देन ऑप्शंस में सिर्फ क्ले सेलेक्ट करने के बाद हो गया, रिमाइनिंग देखा भी नहीं चाहिए हमको।
राइट।
ऐसा इतना आसान ऑल टेन क्वेश्चंस में एक या दो में पूरा खत्म हो गया, पूरा देखना जरूरी नहीं।
तो यही बात आपको समझा रहे हैं, elimination strategy along with this. For example, अब आपने, आप लोग देखे होंगे हेवी कैलकुलेशंस आर देयर, कुछ क्वेश्चंस में सब बहुत हेवी कैलकुलेशंस रहते हैं, लेकिन आपको वहां पे ऑप्शंस भी देखना होता है।
हाँ,
आपको देखना होता है कि ऑप्शंस कितने पास है, ऑप्शन कितने दूर है। और जब हम प्रैक्टिस कराते हैं तो आपको बताते हैं कि राउंड ऑफ कहाँ पे करना है, किस समय नहीं करना है, ठीक है। तो ज-, जब आप राउंड ऑफ करोगे, फॉर एग्जांपल आपके पास नंबर है टू पॉइंट फोर एट फाइव और you need to multiply with five या you need to multiply with six, तो आप लोग क्या करोगे, two point four eight five into five लेके पूरा मल्टीप्लाई कर दोगे, ठीक है। वो तरीका नहीं होता है, आप उसको राउंड ऑफ कर सकते हो टू पॉइंट फाइव इंटू फाइव। अब हम लोग को सब पता है, ढाई को, ढाई को पांच बार करेंगे साढ़े बारह हो गया, तो आपको लिखने का जो होता है ना कुछ करने होता है, वो चीज़ें आपकी जल्दी होती है। तो this is what we do in our classes. आपको सिर्फ कंटेंट हम नहीं देते हैं, एग्जाम को क्या अप्रोच लेना है, एग्जाम को किस तरीके से चलना है, वो भी हम आपको सिखाते हैं। So my dear friend, GATE हो चाहे ईएसई हो या कोई भी एग्जाम हो, सही स्ट्रैटेजी पता होनी चाहिए। और अगर आपको स्ट्रैटेजी सही पता है तो मुझे नहीं लगता कि आप किसी भी एग्जाम में फेल होते हो। हाँ, मेहनत आप पे है, हम आपके लिए रेडी हैं, लेकिन मेहनत तो आप ही को करनी पड़ेगी। हमारा contribution is just twenty to thirty percent, main contribution तो आप ही का होता है दोस्त।
Yes, it is very important to have a teacher who know the difference between exams, who know how to teach for the competitive exam. Competitive exam अलग से रहेगा, कॉलेज का एग्जाम अलग से रहेगा. So simply the teacher have dumping the content what he is having to students is Not going to happen in the competitive exam. Competitive exam में टीचर ऐसा देना पड़ेगा, क्वेश्चन कैसा अप्रोच करना, how to make a question simplified and give the perfect answer. So इधर आपको ये मिल जाएगा unacademy में, इतना आसान से सिंप्लीफाई करके आपको दिएगा, like we are going to give you banana by opening the peel. So only the thing, your efforts are required, your hard work and time is required to achieve your dreams.
और मेरे दोस्त unacademy पे कंटिन्यूस आपके ऑफर्स चलते रहते हैं, अभी भी आपको ऑफर चल रहा है, तो अगर आपको प्लान करना है फटाफट आप लोग ज्वाइन कर देंगे using your respective teachers code, miss नहीं करेंगे। Do enroll today and learn from the best teachers country with the best quality content available throughout any medium जो आप देख पा रहे हो। Thank you to all, meet your life for the next video, till then let's crack it.